हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपके अपने YouTube channel natural home beauty में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि विंटर सीजन स्टार्ट हो गया है, ऐसे में स्किन सभी की ड्राई हो रही है, चाहे जैसी भी स्किन हो ड्राई हो ही जाती है फ्रेंड्स अगर विंटर का सीज़न होता है। और अगर जिसकी ड्राई स्किन है तो उसको उसकी तो पूछो ना फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ही ड्राई हो जाती है। तो उसके लिए आज हम बनाना मास्क आप लोग को बताएंगे कि banana face mask आपको अगर आप अपनी स्किन पर यूज करते हो तो आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राई नहीं रहेगी, साथ ही सॉफ्ट रहेगी, स्पॉटलेस रहेगी और आपका जो चेहरा है वो काफ़ी ग्लोइंग दिखेगा, फेयरनेस दिखेगा। फ्रेंड्स, ये जो बनाना होता है ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है हमारी स्किन के लिए, जिसे हमने स्लाइस में काट लिया है और उसके बाद इसी चम्मच से मैश कर दे रही हूँ। बहुत ही ईजिली हो जाता है फ्रेंड्स। और ये इसमें हम थोड़ा सा यूज कर रही हूँ हनी। तो हनी जो होता है फ्रेंड्स, आप जानते ही हैं कि नेचुरल इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही बेस्ट इंग्रेडिएंट्स है फेस के लिए। तो ये जो होता है एंटीबैक्टीरियल होता है, आपके चेहरे पर पिंपल्स वगैरह आने से रोकेगा, साथ ही एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र का भी काम करता है। और उसके बाद मैं यूज की हूँ थोड़ा सा मिल्क, रॉ मिल्क। अगर रॉ मिल्क आपके पास नहीं है उस टाइम तो आप जो है जो मिल्क आपके घर में रखा है उबला हुआ भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान ये देना है कि आपका मिल्क बिल्कुल ठंडा हो, गर्म बिल्कुल भी ना हो। और उसके बाद ये थ्री इंग्रेडिएंट्स से बन जाने वाला है ये फेस मास्क, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेगा फ्रेंड्स। आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट और ग्लोइंग दिखेगी और साथ ही आपको फेयरनेस भी दिखेगा। और इसे लगाने के बाद आपका चेहरा इतना सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आपके चेहरे ड्राई हो रहे हैं, बहुत रूखापन है, तो आप इस मास्क को ज़रूर यूज कीजिएगा। और ये वैसे तो ऑल टाइप स्किन के लिए है, आप कोई भी स्किन हो आप इसे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो आपको पसंद आ जाए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा पसंद आ जाए तो शेयर भी कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये सब फ्रेंड्स बिल्कुल फ्री है, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, लेकिन आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते इसलिए बताना पड़ता है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ सपोर्ट बनाइएगा फ्रेंड्स, आप लोग सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। तो फ्रेंड्स, इसे मैंने वॉश कर लिया है, आपको अप्लाई करने के बाद इसे वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई ब्यूटी टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। आप लोग भी अप्लाई कीजिए।